आज पानीपर में सिविल हस्पताल में कॉंग्रेस पाड़ी की द्रफ से ऑक्सिजन कॉंसंट्रेटर्स बाटे गए। करन सरकार को बताया। महाँ पर ऑक्सीजन की सुविधा लोगों को नहीं मिल पा रही है। महाँ पर कुछ-कुछ दिन के लिए ये को ऑक्सीजन कॉंसेंटेटर्स दिये जाएंगे। चाहिए मास्क की बात हो चाहिए अन्य जरूरत मंद लोगों को जिस भी जरूरत की बात हो उसी के तैट आदेनिया बाई सांसर दिपेंदर उड़ा जी ने पूरे परदेश में हर सी एच सी लेवल पे दो कंसेंट्रेटर बेजने का काम किया ताकि गरामीन आंचल के लोगों क आपने देखा पिछले समय में कितना बुरा आल रहा ओक्सीजन के लिए लोगों को जान गवानी पड़ी उसी चीज को देखते हुए जिम्मेदारी सरकार की बंती थी लुखे मंतरी बड़े बड़े उद्गाटन करके जा रहे लेकिन मेडिकल सुईदाओं के नाम पे किया है और और भी सीमो साब से बात हुई है और भी जो जरूरत होगी वह बेजने का काम करेंगे यह दस कंसंट्रेटर किपने एरिया में जाएंगे और कितनी लोगों की ज़रुतों को पूरा कर सकता है देखिए यह तो मेडिकल अफसर देखेंगे अभी सी हमारे पाने करेंगे तो उन्होंने हमारे से दस कंसंट्रेटर के लिए कहा था तो हमने तो मेडिकल अफसर जो भी पी एच्सी सी एच्सी बेटें जैसे भी उनकी रिक्वार्मेंट आएगी हम सेवा के लिए तयार है और इनकी संख्या को और बढाने का कुछ विचार है बिल्कुल जैस करेंगे की बात करेंटों महाँ नहीं कर रहे हैं नहीं को महाई आप पा रही है उन तक पहुंच पा रही है चाहे वह संटाइजर हो चाहे मास्क खो तो इस तरफ विकुछ द्रान है बिया एसा नहीं स्टार्टिंग में कुछ ऐसा था लेकिन हमने गाउश्तर पर भी चाहे सेनेटाइजर का चटकाव कराने की बात है गलियों में सेनेटाइजर मसीन से चाहे मास्क बाटने की बात है हमारे सभी इसराना से विदायक बिलबिर बाल मिकी जी भी आये हैं समारका से धरम सिंग जी के बाई कवर सिंग जी भी आये हैं और भी हमारे कॉंगरेस के जितने भी सिपाई जो भी नेतागन है सबने अपने अपने अप्सेतर में गाव में से चिटकाव भी कराया है मास्क भी बटवाए है से नेटाइज भी बटवाए है विटामिन जो जुरूरत इसको लेके पढ़ती है तो हमारे लोग उसमों लगे वे और गाव में भी अब लोग पूरा सेफ्टी चाहिए उपकेकार जो तास का परचलन रहता है अब आप देखोंगे गाव में उस तरीके का भी आपको बुछ नजर नहीं आएगा मेरे तो कहना है कि जिस कोई गलत फार्मूला गलत त्रीका ना लेकड़े लोगों का इसका कोई नुक्षान ना उठाना पड़िए इस प्रकार की बात तो सरकार को विचार करना ची और मेरा तो मानना ये कि वेश्च में और एक आदमी को प्रोना मारी से बचने के जैसे मास्क लगाना करना दूरी बनाए रखना इन सब अधों का पालन चाहिए थी सेकार की दो कर रहे हैं तो इनको बैड मुआया नहीं कर वाय जा रहे हैं अब बहारी तोर पर जो आप और सभी किसी की बात की जा तो तुरन्त वो बैड उनको मॉहया करवा जाता है धर वो भी बैड अगर किसी जरूत मयंको दिया जाए तो उसकी जान बद सकती है तिर वो दम अपना भार तोड रहा है इसके लिए भी कुछ मंतरी कों इसकी जिल्मेदारी कहीं जा सकती है सरकार की विपक्स की या किसकी हमारे माननीयי मुखयमंत्य वपेंदर शी गुद्डा के आदेश से जो हमारे सर्करेंदर बगार बैड के और बगएर आकसीजन के बगएर द्वाईयों के इतने परिवार मर चुके हैं परिवार के परिवार खतम चुके हैं इसका जुम्हार कोन होगा जिसके परिवार के बच्चे चले गए हैं पूरा परिवार खतम हो गया उसका जवाब दे किस की सरकार की होगी हम तो कुछ नवाई नहीं है आम आदमी कोई कोन करेगा यह बात को सरकार को जवाब देना होगा मैं शेशी रूथरा आज हमारे जो लोगों की रहात के लिए भीज़े हैं हम मानते हैं कि करोना जो है बयां का रूप धारंग किये हुए और यह बीमारी कुद्रत की मानो या किसी की म को को नहीं मिलिए सरकार अपने गुल तो गारी हैं कि कुछ नहीं ही विद्दा साहँ रोज अपने बयान में हम अखबार में भी पढ़ते हैं मञा संद्ब है कि हम विपक्षबूली लोग सरकार की साथ मिल के काम करने को तैयार हैं सर्फ लोगों को बचाना है हमने अरह हम इन्होंने वहां पे मास्क सेनिटाइज अर्ले और थाने का समान शाजी ने इक रहा है तो बिल्कुल ही नकाम सरकार है इन्होंने लोगों को बरबाद कर दिया है बिल्कुल उन्हों पे में एम ले रहते हैं महां पिशक्षू काने बंद हैं ताकि उनको खत्रा हैं